Hello dosto kya halchal गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको Paytm and Paytm payments bank पे लगने वाले जितने भी चार्जेस हैं सबके बारे में मैं आपको ए टू जेड बताऊंगा। गाइस ये वीडियो 2020 के हिसाब से अपडेटेड वीडियो है। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कितने प्रकार के टोटल चार्जेस लगते हैं Paytm and Paytm payments bank में। So without any further delay let start this video. तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले आते हैं रेट्स एंड चार्जेस के ऊपर। तो हमारे लिस्ट में जो पहले नंबर का चार्ज है वो है एसएमएस अलर्ट का चार्ज। गाइस ये चार्ज पहले नहीं लगता था, लेकिन 15 जुलाई 2020 से एसएमएस अलर्ट का जो चार्ज लगने लगा है, इसमें दस रुपए पर क्वार्टर के हिसाब से चार्जेस लग रहे हैं। और इसमें कुछ लिमिटेशन दी गई है, वो मैं आपको बताए दे रहा हूं कि चार्जेस कब अप्लीकेबल होंगे। जब भी आपके बैंक में क्रेडिट होते हैं 500 से नीचे का और उसमें जितने भी मैसेज आते हैं तब उसके चार्जेस कटेंगे दस रुपए पर क्वार्टर के हिसाब से। और दूसरे केसेस ये हैं कि आपके वॉलेट में 500 से नीचे का क्रेडिट होता है, उसमें जितने ट्रांजैक्शन अलर्ट आते हैं, एसएमएस आते हैं, उसमें ये चार्जेस अप्लीकेबल होंगे। और तीसरा जो यहाँ पास दिया गया है रूल वो ये है कि आपके वॉलेट में पचास रुपए से नीचे का डेबिट होता है और उसमें जो आपका ट्रांजैक्शन के जो अलर्ट्स आते हैं उसके चार्जेस कटेंगे। और इसमें जो टोटल चार्जेस कटेगा गाइस वो है दस रुपए पर क्वार्टर के हिसाब से। इसका मतलब ये है कि साल में आपको चालीस रुपए का चार्जेस देना पड़ सकता है एज ए एसएमएस अलर्ट के चार्जेस के रूप में। अब गाइस जो हमारा दूसरे नंबर का चार्ज है हमारे लिस्ट में वो है एटीएम ट्रांजैक्शंस के चार्जेस। तो गाइस इससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो आपका पेटीएम का प्रीपेड कार्ड होता है, जिसे आप कह सकते हैं डिजिटल डेबिट कार्ड, इसमें आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगते, बिल्कुल फ्री रहता है। इसे आप कहीं भी यूज कर सकते हैं, प्रीपेड कार्ड का यूज कर सकते हैं आप ऑनलाइन शॉपिंग में या फिर ट्रांजैक्शन में। इसमें जो चार्जेस रहते हैं जीरो रहता है, इसमें कोई भी एडिशनल चार्जेस आपको नहीं पे करना पड़ता है और ना ही कोई आपको एक्स्ट्रा इंश्योरेंस फीस वगैरह पे करनी पड़ती है। लेकिन जो आपका फिजिकल कार्ड होता है, आप जब ऑर्डर करते हो उसमें ऑप्शन रहता है पेटीएम पे जब भी आप बैंक में जाते हो और इसे आप ऑर्डर करते हो, मंगवाते हो फिजिकल कार्ड, तो जो फिजिकल कार्ड मंगवाने का, ऑर्डर करने का चार्जेस है गाइस वो है ढाई सौ रुपये, मतलब two hundred fifty rupees charge रहता है अगर आप फिजिकल कार्ड मंगाते हो। गाइस इस चार्ज के, इस कार्ड के खो जाने पे या फिर अगर आप रिप्लेसमेंट कराना चाहते हो अपने फिजिकल कार्ड को, तो इसका भी जो चार्जेस निर्धारित किया गया है वो है ढाई सौ रुपये, मतलब टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज लगेगा अगर आपका कार्ड खो गया है या फिर रिप्लेसमेंट कराना चाहते हो। और इस जो कार्ड है गाइस फिजिकल कार्ड, इसका जो एनुअल सब्सक्रिप्शन फीस है, इसका मतलब यह है कि जो साल में आप यूज करते हो सब कुछ, उसका जो फीस है वो है डेढ़ सौ रुपये, वन फिफ्टी रुपीज निर्धारित किया गया है और ये ईयरली वाइज आपके खाते से डिडक्ट हो जाता है। तो मान लीजिए आप कार्ड यूज कर रहे हो तो बी केयरफुल। अब गाइस बात करते हैं फिजिकल कार्ड पे लगने वाले ट्रांजैक्शन चार्जेस की, कि आप एटीएम वगैरह से अगर आप ट्रांजैक्शन करते हो तो क्या चार्जेस लगते हैं। तो गाइस मैं जो आपको छह सिटी बता रहा हूं, जिसमें से ये छह सिटी हैं, इनमें कुछ अलग चार्जेस के रेट निर्धारित किए गए हैं, जिसमें से है मुंबई, न्यू दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता, बेंगलुरु एंड हैदराबाद। इन छह सिटीज में जो तीन ट्रांजेक्शन है हर मंथ के वो फ्री दिए गए हैं। आप किसी भी एटीएम कार्ड पे जाके जो नॉन मेट्रो या फिर मेट्रो के एटीएम कार्ड हैं उनमें जाके आप तीन ट्रांजैक्शन फ्री कर सकते हो मंथ का। लेकिन अगर आप तीन ट्रांजैक्शन से ज़्यादा करते हो तो इसके लिए आपको चार्जेस जो देने पड़ेंगे वो है बीस रुपये कैश विड्रॉल करने का पर ट्रांजैक्शन के हिसाब से। और मान लीजिए अगर आप पिन चेक, पिन चेंज करते हो या फिर पैसे चेक करते हो, मिनी स्टेटमेंट वगैरह देखते हो, तो गाइस इसके लिए जो शुल्क निर्धारित किया गया है, चार्जेस निर्धारित किए गए हैं, वो है आठ रुपये पर ट्रांजैक्शन के हिसाब से। तो ये जो छह सिटीज मैंने बताई है इनके लिए अलग से लिमिटेशन है, अलग से चार्जेस हैं। तो जो ये छह सिटीज से बिलोंग करते हो तो बी केयरफुल, क्योंकि इसमें चार्जेस लग सकते हैं। और गाइस अगर आप इन छह सिटीज के अलावा कहीं अलग सिटी में जाके अगर आप एटीएम से ट्रांजेक्शन करते हो बैंक या फिर नॉन मेट्रो एटीएम से, तो पांच ट्रांजैक्शन जो है मंथ के फ्री हैं। आप पांच बार कार्ड को यूज कर सकते हो ट्रांजैक्शन करने के लिए, आपको कोई भी एडिशनल चार्जेस शुल्क वगैरह नहीं पे करने पड़ेंगे। और उसके बाद अगर आप ट्रांजैक्शन करते हो तो वही कैश विड्रॉल के लिए बीस रुपए पर ट्रांजैक्शन के हिसाब से कटेगा। और अगर आप बैलेंस चेक, मिनी स्टेटमेंट या फिर आप पासबुक वगैरह देखते हो एटीएम कार्ड पे जाके, तो इसके लिए आपको आठ रुपए पर ट्रांजैक्शन के हिसाब से चार्जेस लगेंगे। ये जो चार्जेस है गाइस फिजिकल एटीएम कार्ड के लिए हैं, जब भी आप इन्हें यूज करते हो किसी बाहर सिटीज में जाके तब ये चार्जेस निर्धारित किए गए हैं। अगर आप इसी फिजिकल कार्ड का यूज करते हो पेटीएम पेमेंट बैंक के एटीएम से ट्रांजेक्शन करने के लिए, तो आपको इसके लिए कोई भी चार्जेस नहीं देना पड़ेगा। अनलिमिटेड आप ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, आपको नो एडिशनल चार्जेस, जितना आपका कार्ड का वो है चार्ज उतना ही कटेगा, आपको कोई भी जीरो परसेंट एडिशनल चार्जेस है। अब गाइस बात करते हैं चेकबुक पे लगने वाले चार्जेस के बारे में, क्योंकि चेकबुक एक मेन मुद्दा होता है किसी भी बैंक का। तो मान लीजिए आप अपने सेविंग अकाउंट के लिए चेकबुक मंगाते हो, तो अगर आप 10 पेजेस की चेकबुक ऑर्डर करते हो तो इसके लिए आपको सौ रुपए का चार्ज देना पड़ेगा, तभी चेकबुक आएगा आपकी डिलीवरी लोकेशन पे। और अगर आप 25 पेजेस का चेकबुक मंगाते हो तो इसके लिए आपको डेढ़ सौ रुपए का चार्ज पे करना पड़ेगा। और ये जो चार्जेस है चेकबुक के लिए निर्धारित किए गए हैं, हम जैसे स्टूडेंट नहीं यूज करते, लेकिन काफी सारे इंडिविजुअल लोग इसे यूज करते हैं। अब गाइस बात करते हैं पेटीएम वॉलेट पे लगने वाले चार्जेस के हिसाब से। और गाइस जितने भी मैं आपको चार्जेस बता रहा हूं ये 2020 के हिसाब से बिल्कुल अपडेटेड है और कुछ न्यू ऑफिशियली पेटीएम के साइट पे लाए गए हैं। तो अगर आप अपने पेटीएम वॉलेट पे पैसे ऐड करते हो यूजिंग डेबिट कार्ड, मतलब अगर आप कोई भी डेबिट कार्ड को यूज करके पैसे ऐड करते हो अपने पेटीएम वॉलेट पे, तो इसके लिए आपको जीरो रुपए का चार्जेस लगता है डेबिट कार्ड के थ्रू। इन केस अगर आप credit card के थ्रू अपने पेटीएम वॉलेट पे पैसे ऐड करते हो तो दस हजार रुपए तक का फ्री है। आप दस हजार से नीचे का अगर आप करते हो मंथ में ट्रांजैक्शन अपने वॉलेट में कार्ड में कार्ड से ऐड करते हो तो इसमें आपको कोई भी चार्जेस नहीं देना पड़ेगा। लेकिन गाइस अगर आप दस हज़ार से ज़्यादा का अगर आपका ट्रांजैक्शन हो गया पर मंथ के हिसाब से तो आपको दो परसेंट का चार्ज प्लस जीएसटी आपको पे करना पड़ेगा। इसे मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूं कि मान लीजिए आपका पेटीएम का वॉलेट है और इसमें आप पैसे ऐड कर रहे हो पर मंथ दस हज़ार से नीचे का या फिर दस हज़ार, तो आपको कोई भी चार्जेस नहीं देना पड़ेगा। और ये जो चार्जेस है पर मंथ के हिसाब से निर्धारित किए गए हैं, credit card के थ्रू मैं आपको बता रहा हूं। लेकिन अगर आप दस हज़ार से ज्यादा का, मान लीजिए इनकेस आप बारह हजार रुपए ऐड कर रहे हो उस मंथ में, तो आपको बारह हजार दो सौ चालीस रुपए आपके credit card से डिडक्ट हो जाएंगे, जिसमें से दो सौ चालीस रुपए चार्जेस लगते हैं। इसमें दो परसेंट का जो चार्जेस निर्धारित किया गया है और साथ में जीएसटी वगैरह जो है वो सब ऑप्शनल है। इसी चार्जेस के साथ आपके credit card से डिडक्ट हो जाएंगे, उसके बाद आपके पेटीएम वॉलेट पे पैसे ऐड होंगे। तो credit card से अगर आप मनी ऐड करते हो तो इस चार्ज को आप ध्यान से देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा, तभी आप पैसे ऐड करिए, बी केयरफुल। अब गाइस बात करते हैं पेटीएम वॉलेट से बैंक ट्रांसफर पे लगने वाले चार्जेस के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि पहले चार्जेस नहीं लगते थे, लेकिन कुछ समय पहले पेटीएम ने लॉन्च किया था कि आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे, फिर उसके बाद तीन परसेंट आया, आप पाँच परसेंट। लेकिन अभी आप जाकर पेटीएम के ऑफिशियल साइट पे जाओगे रेट एंड चार्ज वाले सेक्शन में, तो उस पर मेंशन किया गया है साफ साफ कि केवाईसी कस्टमर को पाँच परसेंट का चार्जेस देना पड़ेगा। लेकिन इसमें कुछ अप्लीकेबल चार्जेस की लिमिटेशन है। अगर आप दस हजार रुपए से ज्यादा का ट्रांजेक्शन करते हो वॉलेट से बैंक ट्रांसफर में तो आपको तीन परसेंट का चार्जेस लगेंगे। गाइस जो पांच परसेंट का चार्जेस है अब नॉन केवाईसी एंड केवाईसी दोनों यूजर्स के लिए लागू कर दिया गया है नाइन्थ जून दो हज़ार बीस से। तो इस चीज को आप ध्यान से समझिए अगर आप पैसे ट्रांसफर करते हो वॉलेट से बैंक में तो। अब गाइस कुछ ऐसी भी चीजें हैं पेटीएम के अंदर जो बिल्कुल फ्री हैं, जिसके लिए आपको कोई भी चार्जेस नहीं देना पड़ता है। और ये चीजें आपको जानना बेहद ही जरूरी है, क्योंकि कुछ ऐसी चीजें हैं जिसके लिए लोगों को फ्रॉड बना दिया जाता है। लाइक केवाईसी के लिए लोगों से पैसे ले लिए जाते हैं, सेविंग अकाउंट ओपन करवाने जाते हैं उसके लिए पैसे ले लिए जाते हैं। लेकिन इन सब चीज़ों का बिल्कुल पैसे नहीं लगते हैं और आपको पैसे नहीं पे करना चाहिए। और कोई भी फ्रॉड कॉल आए तो उसे रिपोर्ट करिए, क्योंकि पेटीएम इन सभी चीज़ों के लिए बिल्कुल पैसे नहीं मांगता है। तो वो कौन सी चीज़ें मैं आपको बताए देना। फर्स्ट चीज़ ये है कि अगर आप अपनी ईमेल पे सेटलमेंट की रिपोर्ट या फिर ऑनलाइन पासबुक मंगवाते हो तो इस पर आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे, ये सारी चीज़ें फ्री में आ जाएंगे डिजिटली। अगर आप केवाईसी करवाने जाते हो तो इसके भी कोई चार्जेस नहीं लगते हैं। ऑनलाइन फंड ट्रांसफर करते हो यूपीआई के थ्रू, आईएमपीएस के थ्रू या फिर एनईएफटी के थ्रू, तो आपको कोई भी चार्जेस नहीं पे करने पड़ते हैं, बिल्कुल फ्री है। Cash deposit, cash withdrawal, add money, wallet KYC में आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगते, जो मैंने ऑलरेडी ऊपर के साइड में मेंशन कर दिया है। अगर आप Paytm वॉलेट का यूज करके किसी मर्चेंट साइट में पे करते, लाइक क्लब फैक्ट्री हो गई या फिर बहुत सारी साइट ऑप्शन देती हैं Paytm वॉलेट का पे करने का, तो इसमें आपको कोई भी एडिशनल चार्जेस नहीं लगते, जितना एक्चुअल चार्ज है वही लगता है, एडिशनल नो कॉस्ट। अगर आप पेटीएम से Paytm वॉलेट पे पैसे ट्रांसफर करते हो, अपने दोस्त को किसी को भेज रहे हो, तो इसमें आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगते, बिल्कुल जितना आप भेज रहे हो उतना ही अमाउंट कटेगा, अलग से चार्जेस नहीं लगते। अगर आप Paytm वॉलेट का पैसा पेटीएम के बिजनेस अकाउंट में ट्रांसफर करते हो तो इसके लिए भी आपको कोई भी चार्जेस नहीं देना पड़ेगा। So that's all for today guys, आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। मैंने सारी चीजें क्लियर कर दी कि किन चीजों में आपको चार्जेस देना पड़ता है, किन केसेस में नहीं देना पड़ता। अगर कुछ चीज छूट गई हो तो नीचे कॉमेंट करिएगा, वीडियो को लाइक करके करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। See you guys in the next video, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, हस्तला विस्ता। सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। बाय।